Good morning friends, GNM first year का एनाटॉमी फिजियोलॉजी का मैं नेक्स्ट टॉपिक बात करूंगा थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड को आप पहले डायग्राम पर गौर कीजिए। इस डायग्राम को आप गौर से देखिए। थायराइड ग्लैंड जो है ये ट्रैकिया, इसको ट्रैकिया बोलते हैं। इस, इस डायग्राम को गौर से देखिए, जो ट्रैकिया है, ट्रैकिया के दोनों तरफ ग्लैंड है, लेफ्ट साइड भी है और राइट साइड भी है। और इसका आप बनावट देखिए, इसको बनावट से देखने से पता चलता है कि ये जो किस टाइप का है, तितली का आकार का होता है। ये जिसे तितली होती है, जिसे बटरफ्लाई बोलते हैं, ये बटरफ्लाई का आकार का होता है और ये दोनों तरफ होता है, लेफ्ट साइड भी होता है और ये राइट साइड भी होता है। थायराइड ग्लैंड क्या होता है, लेफ्ट साइड भी होता है और ये राइट साइड भी होता है। थायराइड ग्लैंड का इम्पोर्टेंट हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा है। ये ऐसी हार्मोन है जो सभी चीज़ों को कंट्रोल करती है। हमारे शरीर के जितने भी मेटाबॉलिज्म होता है, जितने भी फंक्शन होता है, मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक फंक्शन, सभी फंक्शन को क्या करता है, ये कंट्रोल करता है। इसलिए ये हार्मोन बहुत ही इम्पोर्टेंट हार्मोन होता है। थायराइड ग्लैंड से दो टाइप का हार्मोन का सिक्रीशन होता है, टी थ्री, टी फोर और एक तीसरा होता है कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन जो होता है हार्मोन्स, इसका भी सिक्रीशन जो होता है थायराइड ग्लैंड से होता है। थायराइड ग्लैंड स्पेशली जितने भी मेटाबॉलिज्म है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म है, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म है, फैट मेटाबॉलिज्म है, शरीर के जितने भी मेटाबॉलिज्म है, टोटल का टोटल कंट्रोल किसके द्वारा होता है, थायराइड ग्लैंड के द्वारा होता है। थायराइड ग्लैंड ही हमारे शरीर के तापमान को कंट्रोल करते हैं, शरीर के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करते हैं, सभी शरीर के जितने भी प्रक्रिया हैं, जितने भी सबकी प्रक्रियाओं को, गति को ये नियंत्रित करता है। जैसे आपको कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, फैट हो गया, कोलेस्ट्रॉल हो गया, इस सब का मेटाबॉलिक कंट्रोल कौन करता है, थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड में यदि किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो दो टाइप की बीमारियां होती है। आपको हाइपरथायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म। हाइपरथायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म दो टाइप की समस्याएँ आती हैं। यदि थायराइड ग्लैंड में किसी भी प्रकार की समस्याएँ हो तो क्या करता है, इसके चलते दो टाइप की समस्याएँ होती है, हाइपोथायराइडिज्म और हाइपरथायराइडिज्म। अब हम बात करेंगे हाइपरथायराइडिज्म में क्या होता है। हाइपर मतलब ज़्यादा, हाइपर मतलब क्या होता है ज़्यादा। जब टी थ्री और टी फोर जो हार्मोन है, जब इसका सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होने लगता है, जब टी थ्री और टी फोर जो हार्मोन है इसका जब सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होने लगता है तो इसको हम लोग बोलते हैं हाइपरथायराइडिज्म। और इसका सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होने के चलते क्या होता है, शरीर की जो मेटाबॉलिक प्रक्रिया है, शरीर की जितनी भी एक्टिविटियाँ हैं वो टोटल क्या होता है, हाई हो जाता है, बहुत तेज़ी से होने लगता है। जिसके चलते शरीर में होता क्या है, आपको घबराहट होती है, चिड़चिड़ापन होती है, अधिक पसीना आने लगता है, बाल झड़ने लगता है, आपका दिल का धड़कन बढ़ जाता है। महिलाओं में क्या होता है, आपका जो महिलाओं में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है, मासिक धर्म अनियमित हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस होने लगता है, जिसके चलते जो ऑस्टियोपोरोसिस होने लगता है, मतलब जो हड्डियाँ, जो कलिस, जो कैल्शियम जो होती है हड्डियों में, वो हटने लगती है शरीर से। और इस टाइप की जो कहते हैं समस्याएँ हाइपरथायराइडिज्म में होता है। हाइपरथायराइडिज्म क्यों होता है, जब टी थ्री और टी फोर हार्मोन बहुत ज़्यादा मात्रा में सिक्रीशन करता है, तो शरीर की जो मेटाबॉलिक क्रियाएं क्या होती है बढ़ जाती है। शरीर की मेटाबॉलिक क्रियाएं बढ़ जाने के चलते आपके शरीर की धड़कन बढ़ जाती है, चिड़चिड़ापन हो जाता है, घबराहट हो जाता है, मासिक धर्म जो होता है इरेगुलर हो जाता है, अनियमित हो जाता है। शरीर में जो भी कैल्शियम होता है हड्डियों में, वो हड्डियाँ कैल्शियम का होता है, कैल्शियम का होता है हड्डियों से निकलने लगता है। दूसरा होता है हाइपोथायराइडिज्म। हाइपोथायराइडिज्म में क्या होता है, टी थ्री जो टी फोर हार्मोन है उसका सिक्रीशन क्या होता है, कम हो जाता है। सिक्रीशन कम होने के चलते क्या होता है, आदमी को हार्ट रेट क्या होता है, घट जाता है। आदमी को हमेशा थकान महसूस होने लगता है, आदमी हमेशा क्या रहता है, उदास रहता है, डिप्रेशन में रहता है। मेटाबॉलिज्म में क्या होता है, कम हो जाता है। जो मेटाबॉलिक प्रक्रियाएं हैं, मेटाबॉलिक प्रक्रियाएं क्या होती है, वो कम हो जाती हैं। जब मेटाबॉलिक प्रक्रियाएं कम होगी तो शरीर का वजन क्या होगा, शरीर का वजन आपको बढ़ने लगेगा। हड्डियों में क्या होगा, हड्डियों में दर्द होने लगेगा, जोड़ों में दर्द होने लगेगा, मांसपेशियों में क्या होगा, दर्द स्टार्ट हो जाएगा।
मासिक धर्म क्या होता है, अनियमित हो जाएगी। जो 28 दिन पर पहले मासिक धर्म आती थी वो 40 दिन पर आना स्टार्ट हो जाएगा। कोलेस्ट्रॉल का लेवल क्या होगा, शरीर में बढ़ जाएगा। इसी हार्मोन में एक आता है कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन जो हार्मोन क्या करता है हार्मोन, इस ब्लड में कैल्शियम के लेवल को रेगुलेट करता है, कैल्शियम के लेवल को कंट्रोल करता है। किडनी में जो कैल्शियम का लेवल होता है उसको सिक्रीशन करने में, दूर करने में मदद करता है। ये क्या करता है कैल्सीटोनिन, जो भी ब्लड में कैल्शियम होता है उसको हड्डियों में डिपॉजिट करने में ये हेल्प करता है, जिसके चलते क्या होता है, ये हड्डियों को क्या करता है, शेप प्रदान करता है, हड्डियों को एक अच्छी कैल्शियम प्रोवाइड करता है, जिसके चलते क्या होते हैं, हड्डियां मजबूत करती हैं और ब्लड में कैल्शियम लेवल को क्या करता है, ये रेगुलेट करता है। इसलिए ये जो हार्मोन होता है बहुत ही इम्पोर्टेंट हार्मोन होता है ये हमारे शरीर का। थायराइड ग्लैंड शरीर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण हार्मोन होता है, जो कि शरीर को मेंटेन करके रखता है। और इसमें जो होता है, इसको जो रेगुलेट करने वाला जो हार्मोन होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। पूरी थायराइड ग्लैंड को जो टी थ्री और जो टी फोर हार्मोन होता है इसको रेगुलेट कौन करता है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। थायराइड जो स्टिमुलेटिंग हार्मोन क्या करता है, इसको पूरी के पूरी क्या करता है, कंट्रोल करता है। और थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहाँ से रिलीज होता है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो रिलीज होता है ये पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या बोला जाता है, मास्टर ग्लैंड बोला जाता है। आप थायराइड ग्लैंड का लक्षण देख सकते हैं, इसमें चिड़चिड़ापन हो जाता है, अधिक पसीना आने लगता है, बाल पतला होने लगता है, झड़ने लगता है, मांसपेशियां क्या होती है, कमजोर होते हैं, दिल का धड़कन क्या होता है, बढ़ जाता है। आप इसमें देख सकते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म में क्या हो रहा है, वजन बढ़ जा रहा है, मांसपेशियों में अकड़न आ जा रहा है, थकान हो जाती है, कब्ज हो जाता है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल का होता है डिस्टर्ब हो जाता है। इन सब समस्याएं क्या होता है हमारे शरीर में आने लगता है। क्यों आने लगता है? क्योंकि थायराइड ग्लैंड को डिस्टर्बेंस होने से चलते। इसलिए थायराइड ग्लैंड क्या होता है, हमारे शरीर का सबसे इम्पोर्टेंट हार्मोन होता है, जो कि शरीर की मेटाबॉलिक प्रक्रियाओं को कंट्रोल करता है, शरीर को कंट्रोल में रखता है। यदि इस हार्मोन में किसी भी प्रकार का समस्या आती है तो शरीर में विभिन्न प्रकार की बीमारियां स्टार्ट हो जाती है। और इस डायग्राम को आप लोग अच्छे से थोड़ा सा देख लीजिएगा, बना लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट के व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Thank you.